हे स्टूडेंट, अगर class 10th में है ना तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। अगर आप कमज़ोर हैं समीकरण को संतुलित करने में ना, पक्का देख लीजिएगा। मतलब आपको ये जो A B C D H कुछ भी यूज रहता है ना, आपकी समझ में नहीं, जरा सा भी नहीं आता ना, तो पक्का देखिएगा। अगर आपको समझ में आता है तो वीडियो को स्किप कर दीजिएगा, जा सकते हैं आराम से। लेकिन अगर आप कमज़ोर हैं तो प्लीज़ वीडियो को देखिएगा और मज़ा ना आए तब आप कमेंट कर देना। देखिए एकदम तोड़ मरोड़ के आज बताएंगे, क्योंकि आप स्क्रीन पर देख भी रहे हैं वही चीज़ें हमें यहाँ पर लिखे हुए हैं, या तोड़ मरोड़ के हम बता देंगे, पूरी नस नस इसकी तोड़ देंगे, आपको शब्दों को पकड़ना आ जाएगा और आप बना के वहाँ पेपर में आएंगे ज़रूर। अगर आज पेपर में बना देंगे तो आप एक या दो मार्क जो भी पाएंगे एकदम इजी तरीके से पा जाएंगे, कुछ भी याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको सीखना है, सीखना है बस। यहाँ पर देखिए सीखने के लिए हम यहाँ पर चलते हैं स्लाइड पर, नेक्स्ट स्लाइड पर आपको और दिखाते हैं मज़ेदार ज्ञान। चलिए देखिए कुछ चीज़ें यहाँ पर हम समझाते हैं। जब कभी भी आपको देखिए यहाँ पर नाम तो आपको थोड़ा बहुत जान ही लेना है, अगर जान पा रहे हैं तो इसको हम हाइड्रोजन बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे, हाइड्रोजन बोलेंगे। ओ है तो इसको हम ऑक्सीजन बोलेंगे, क्या बोलेंगे इसको हम, ऑक्सीजन बोलेंगे। और इसके बाद अगर हम एन है तो इसको हम नाइट्रोजन बोलेंगे, क्या बोलेंगे, नाइट्रोजन बोलेंगे, तो इसको हम नाइट्रोजन बोलेंगे। और इसी तरीके से अगर आपका एस आ जाता है तो इसको हम सल्फर बोलेंगे, और सी एल आ जाता है तो आपको इसको क्लोरीन बोलेंगे, क्या बोलेंगे, क्लोरीन। और इसी तरीके से आपका मान लीजिए ये तो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट हम लिख रहे हैं, बहुत ज़्यादा हम चीज़ें नहीं लिख रहे हैं। एन ए आ गया तो आप इसको हम सोडियम बोलेंगे, क्या बोलेंगे, सोडियम बोलेंगे। और इसके साथ साथ अगर मान लीजिए एम जी आ गया तो आपका मैग्नीशियम बोलेंगे, मैग्नीशियम बोलेंगे। और इसके बाद आपका जेड एन मिल गया तो इसको हम जिंक बोलेंगे, क्या बोलेंगे, जिंक बोलेंगे। ऐसे तमाम हैं आपके सामने आते रहेंगे, तो हमें सभी को नहीं ध्यान देना है। ये तीनों का नाम हम, चारों का नाम हम, पांचों का नाम हम देखते रहेंगे। ये सभी के सभी प्रकार की ये गैसें हैं हमारी और इनको हम अच्छी तरीके से नाम, अगर ये हमारी आती हैं, एच आती है तो एच टू में आएंगी, ओ आती है तो ओ टू में आएंगी, एन आएगी तो एन टू में आएगी, एस आएगी तो एस टू में आ सकती हैं, क्योंकि हमें ऐसे ही इसको लिखा जाता है। ये चीज़ें समझ गए, इनका नाम हम समझ गए ना, नाम बोलना जरूरी है। ओके, अगर नहीं जानते हैं तब भी दिक्कत नहीं है, आपको इसका सिंबल तो याद रहेगा, ए बी सी डी तो आपको पता है ना, तो ए बी सी डी से ही काम चलाएंगे अभी। देखिए कुछ चीज़ें आप ऐसी स्क्रीन पर देखते रहिए और बातें बता देते हैं, इस, इसी तरीके से चलते हुए इसको हम आगे हम कुछ बात बताते चलते हैं। देखिए जब कभी भी आपको यहाँ पर एच दिख रहा है ना, एच, अब बोलिए एच कितना है, आपको दिख रहा है कितना एच है, एक एच है, कितना एच है, एक एच, दो एच यहाँ पर लिख रहे हैं। देखिए एक एच यहाँ पर लिख रहे हैं, एक यहाँ पर, दोनों में देखिए डिफरेंस हम कैसे बताते हैं। यहाँ पर जो ये लिखा हुआ है आगे से भी एक है और पीछे से भी एक है, मतलब इसके आगे भी एक है और यहाँ पावर में अंडर नीचे जो होता है इसमें भी एक है।
दो जगह इसमें एक है, एक हमारा लिखा नहीं जाता है क्योंकि एक रहता है। आप एक आदमी हैं तो किसी को गिनने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि एक गिना नहीं जाता है, इसलिए एक लिखने की भी जरूरत नहीं है। दो है तो गिनोगे आप एक दो एक दो, एक होगा तो कभी गिनोगे नहीं। बताइए आपके नज़र सामने कोई एक चीज़ रहे उसको गिनोगे? कभी नहीं गिन सकते। दो रहेगा तो गिनोगे, एक दो, तीन रहेगा तो एक दो तीन, चार रहेगा तो एक चार, ऐसे गिनेंगे। लेकिन एक को गिनने की जरूरत, नज़र अपने आप कंप्लीट माइंड अपने आप सेट हो जाता है कि एक है, गिनने की जरूरत नहीं पड़ती। उसी तरीके से एच आपका एक है, लेकिन अगर दो हो तो इस तरीके से दो लिख लेंगे, यहाँ से भी दो हो सकता है और दो यहाँ से भी हो सकता है, इस तरीके से यहाँ से भी दो हो सकता है। ये भी दो एच है, ये भी दो एच है, इसमें दो अणु है एच के और इसमें भी दो अणु है एच के, मतलब लेकिन ये आगे से दो एच हैं और यहाँ पर नीचे साइड लगा दिए दो। हमारा चेंजिंग जो होता है इसमें बदलना होता है, इसमें बदल सकते हैं, इसमें बदलना होता है, इसमें नो चेंज, इसमें हम बदल नहीं सकते हैं, याद रखना इसमें हम बदल नहीं सकते हैं। जो हमारा अंडर नीचे वाला पावर होती है इसमें चेंज नहीं कर सकते हैं, ऊपर वाले में चेंजेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम और चीज़ें चलते हैं, लिखते हैं, समझाते हैं। देखिए जैसे कि अगर आप मान लीजिए यहाँ पर आपका लिखा हुआ है, यहाँ पर ओ लिखा है, कितना ओ है? एक ओ है। यहाँ पर अगर हम दो लगा दिए कितना ओ हो गया? दो हो गया। अब बताइए यहाँ पर दो हो गया ना। अब ये जो होते हैं इन दोनों का हम क्या करते हैं? गुणा करते हैं। क्या करते हैं? गुणा। जितने भी हों, दोनों जगह हो दोनों का गुणा करते हैं। दोनों जगह का अणु, दोनों अणु का गुणा करते हैं। क्या करते हैं? गुणा करते हैं, ठीक है, गुणा करेंगे। इसी तरीके से यहाँ दो है और संयोग बस यहाँ पर हम कुछ और आ जाए, मान लीजिए यहाँ पर आपका आ गया पाँच, क्या आ गया? पाँच। अब ये दोनों मिलाकर के पाँच दूना दस हो गया, कितना हो गया? दस। दूसरा तरीका आप समझिए, देखिए जैसे आपका यहाँ पर आपका है एस है, कितना है? एस, और एस में आपका यहाँ पर आपका थ्री है, कितना एस हो गया? थ्री एस हो गया। और संयोग से यहाँ पर भी आपका सेवन एस हो गया, कितना एस हो गया? सेवन। अब कुल मिलाकर कितने एस हो गए? सात तरीके इक्कीस यानी ट्वेंटी वन एस हो गया। कितना एस हो गया? Twenty one. आगे चलते हैं, यहाँ पर आपका हो गया एन, कितना हो गया एन? अभी तो एक एन है, लेकिन यहाँ पर हमने बढ़ा दिया थ्री, कुल मिलाकर कितने एन हो गए? तीन एन हो गए। और जरूरत पड़ने पर हमने यहाँ पर दो एन और बढ़ा दिया। अब कुल मिलाकर कितने एन हो गए? दो तिहा छह एन हो गए। कितने एन हो गए? छह एन हो गए। तो आप बात को समझ गए, अणु को कितने हमारे अणु उसमें शामिल हैं, इनको काउंटिंग करना क्या आपको पता चल गया? पता चल गया तो आगे स्लाइड पर चलते हैं। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पर दिखाते हैं। देखिए यहाँ पर हम लिखते हैं कोई भी तत्व, बहुत सारे तत्व हैं, जो भी लिख दें वही है। मान लीजिए यहाँ पर हम लिखते हैं एफ ई, क्या लिखते हैं? एफ ई को हम आयरन बोलते हैं, यानी कि फेरस है। अब इसमें हमारा एफ कितना है, दो है, सॉरी एफ ही नहीं लिखे, एफ ई कितना है, दो है, और एफ ई दो है और इसके आगे हम पाँच बढ़ा दिए, कितने एफ ई हो गया, टेन एफ ई। आपके पास मान लीजिए यहाँ पर आपके पास सी एल है, क्या है सी एल, सी एल यहाँ से आपका तीन है और संयोग से हमने यहाँ पर चार बढ़ा दिया, कुल मिलाकर कितने सी एल हो गए, ट्वेल्व सी एल, बारह सी एल, क्योंकि दोनों का गुणा करना होगा। क्या आप अणु को पकड़ना सीख गए? सीख गए तो हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, एक पॉइंट और क्लियर करना चाहते हैं। देखिए जैसा कि हम समझा रहे हैं उसी तरीके से समझिए। मान लीजिए आपके पास यहाँ कितना है, टू एच है, कितना है, टू एच, एच कितना है इसमें है, टू है, ठीक है, और इसी में हम सी एल भी जोड़ दिए, इसी में हम सी एल भी जोड़ दिए, यानी कि टू एच सी एल हो गया। अब ये जो टू है ना, ये एच पर भी है और सी एल पर भी है, मतलब हमारा एच भी दो है और सी एल भी दो है। मतलब जब भी संख्या के बगल जो हमारा यहाँ पर आगे लिखा हुआ है, इसके बगल जितना भी हमारा A B C D X Y Z जो भी हो, सब पर उतना हमारा वो माना जाएगा, सब पर हमारा उतना माना जाएगा, ठीक है, सब पर हम उस, मतलब हमारा अगर यहाँ पर हम ट्वेल्व कर दिए तो हमारा ट्वेल्व एच भी हो गया और ट्वेल्व सी एल भी हो गया। बात समझ में आई? अगर हम एच के बीच में कुछ बढ़ा दें, बीच में हम कुछ बढ़ा दें, यहाँ पर हम बढ़ा दें फाइव, अब एच हमारा इधर से कितना हो गया, एच हमारा इधर से फाइव हो गया, और इधर से कितना है हमारा ट्वेल्व है, एस इधर से कितना है हमारा ट्वेल्व है। हम इसको मिटा दें तो ज़्यादा सही रहे। अब देखें एच कितना है यहाँ से, देखिए यहाँ से दो एच है और यहाँ से पाँच है, तो पाँच दूना दस एच हो गया। लेकिन सी एल कितना है, सी एल तो अभी दो ही है, क्योंकि आगे से तो माना जा रहा है, लेकिन नीचे यहाँ पर अगर इसमें भी बढ़ा दें तीन, अब तीन दूना छः ये वाला हो गया और ये पाँच दूना दस ये वाला हो गया। बात समझ में आई? मतलब इसमें हमारा एच हो गया दस और सी एल हो गया हमारा कितना छः। बात समझ में आई? शब्दों को पकड़ना मतलब अणु को हम पकड़ना जान गए ना। अभी और समझाते हैं। देखिए अगर आपके पास मान लीजिए कुछ इस तरीके से यहाँ पर आ जाता है अणु, यहाँ पर है आपका जेड एन, क्या है जेड एन, जेड एन के बाद आपको यहाँ पर क्या है सी एल टू, ठीक है, और यहाँ पर है ओ, इतना तत्व हो गए, इतने तत्व। अब इसमें हमारा जेड एन कितना है, एक है अभी, कितना है एक, और सी एल कितना है दो है, ऑक्सीजन कितना है तीन है, कितना है ये तीन है। सभी को भी देख रहे हो, समझ रहे होंगे, सभी को आपको समझ में रहा है कि हमारा इसमें जेड एन एक है और सी एल कितना है दो है और ओ थ्री, ओ कितना है थ्री है। लेकिन अगर हमारा आगे कुछ बढ़ा देना, अगर हम इसमें आगे कुछ बढ़ा दें, जैसे यहाँ पर हम बढ़ा देते हैं।
तीन, कितना बढ़ा दिए? तीन। अब जेड एन कितना हो गया? तीन जेड एन हो गया, तीन सी एल हो गया और तीन ओ भी हो गया। ये तीन का हक हमारा इस पर भी है और इस पर भी है और इस पर भी है, मतलब इस तीन का हक सभी पर है। तीन तो जेड एन भी है, तीन सी एल भी है, तीन ओ थ्री भी है, बट जेड एन यहाँ से नीचे से कुछ भी नहीं है, तो जेड एन हमारा कुल मिलाकर के तीन ही होगा। लेकिन हमारा यहाँ पर सी एल अगर काउंटिंग करें तो तीन ये है, दो ये है, तो तीन दूना छः होगा। और अगर हम ओ की काउंटिंग करें तो तीन त्रिक का नौ होगा। शायद अणु को पकड़ना अब आपको कभी भूल नहीं सकते हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा और डिफरेंस देखते हैं। यहाँ पर देखिए एच टू ओ है, क्या है? एच टू ओ। अब एच कितना है इसमें? दो है। ओ कितना है इसमें? एक है। क्यों एक? जब यहाँ पर कुछ भी नहीं है और यहाँ पर भी कुछ नहीं है तो एक तो होगा ही, एक है। अब यहाँ पर हम ब्रैकेट लगा देते हैं और ब्रैकेट के बाहर यहाँ पर हम फोर लगा देते हैं। अब देखना है कि ये कितने कितने बदल गए। अब हमने बोला था पावर की पावर हो, कहीं पर संख्या को देखो तो गुणा करो। यहाँ पर दो है एच और यहाँ पर चार, चार दूना आठ हो जाएगा। एच हमारा कितना हो जाएगा? आठ हो जाएगा। अगर हम ओ की बात करते हैं तो ओ हमारा यहाँ पर कुछ है ही नहीं, एक था तो एक का चार में गुणा करेंगे तो ओ हमारा चार हो जाएगा, मतलब ओ चार भी हो गया और एच टू तो हमारा हो गया, एच हमारा हो गया आठ। ब्रैकेट के बाहर भी हो ना तो जितने पे ब्रैकेट लगा हो वो तत्व उतने सारे पे वर्क करता है, उतने सारे पे वर्क करता है। मतलब अगर आपने यहाँ पर लिख दिया कि सी ओ थ्री ब्रैकेट के बाहर आपने टू लिख दिया तो सी ए का मान हमारा सी ए पे कुछ यहाँ पर नहीं है तो ये दो तो होगा ही, और ओ थ्री पर हमारा देख रहे हैं तो थ्री इधर है, दो यहाँ पर, तो तीन दूना छः होगा ही। ऐसे ही तरीके से समझना है शब्दों के अणुओं को, सॉरी हमारे तत्वों के अणुओं को हम पकड़ना सिखा दी, संख्या को काउंटिंग करना सिखा दी। अब हम चलते हैं समीकरण संतुलित करते हैं। जो बच्चे अगर इससे बोर हो चुके हैं तो वीडियो को छोड़ के जा सकते हैं। हमने बेसिक समझाना हमारा कर्तव्य था, हमने समझा जो कि कोई भी नहीं समझाता, बट यहाँ पर हम आपके लिए समझा रहे हैं ताकि कोई भी बच्चा ऐसा ना छूटे जो इन चीज़ों को ना समझ पाए। इसलिए हम ट्राई करते हैं कि बेसिक से बेसिक तोड़ मड़ोड़ की चीज़ों को बता दें। चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। यहाँ पर हम चीज़ों को लेते हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पर हम लिखते हैं आपके लिए H two plus O two, ठीक है, और इसके बाद रिएक्शन की इधर है एच टू ओ। अब हमें क्या करना होता है, ये एक, एक इधर एक एरिया होता है, इधर का हमारा एक एरिया होता है और इधर का हमारा एक एरिया होता है। ये एरो के पहले वाला हमारा बायां पक्ष हो गया, एरो के बाद वाला हमारा दायां पक्ष हो गया, और बाएँ पक्ष में हमारा अभिकारक होता है और इस पक्ष में हमारा उत्पाद होता है। क्या होता है? उत्पाद होता है, और इधर हमारा अभिकारक होता है। जहाँ कहीं पर भी हमारा अभिकारक हो और उत्पाद हो उसे हम रिएक्शन बोलते हैं, रासायनिक अभिक्रिया बोलते हैं। रासायनिक अभिक्रिया का परिभाषा भी लिख सकते हैं इसी तरीके से। यदि कोई हमारा एक ऐसी भौतिक अवस्था हो, एक ऐसी भौतिक क्रम हो जिसमें हमारा अभिकारक और उत्पाद दोनों शामिल हो, वहाँ पर हमारा रासायनिक अभिक्रिया होगी। ये चीज़ समझ गए ना।
तो हमारा एरो के पहले और एरो बाद वालों में जितने भी तत्व हों बराबर होनी चाहिए, यही चीज़ हमें काउंटिंग करना होता है बस, और कुछ नहीं। एच इधर देख रहे हैं तो हमारा दो है, एच इधर कितना है दो है, और इधर एच देख रहे हैं ये भी दो है, मतलब एच हमारा बराबर है। ओ को देखते हैं तो ओ इधर हमारा दो है, लेकिन ओ इधर हमारा एक है। अब दिमाग लगाइए, इस एक को दो बनाएंगे तो दो से गुणा करना पड़ेगा। गुणा कभी भी करो, गुणा कभी भी करो तो हमें याद रखना, हमने इसको पिछली स्लाइड में बताना भूल गए, गुणा हमारा हमेशा होगा, कभी भी बदलना हो तो गुणा हमारा यहाँ पर होता है, कहाँ होता है आगे साइड। गुणा हमारा कहाँ होता है आगे साइड, याद रखना गुणा हमारा कहाँ पर होगा आगे साइड, गुणा हमारा कहाँ पर होगा आगे साइड, याद रखना। तो हम इसी तरीके से इसमें गुणा करेंगे आगे साइड, जब आगे साइड यहाँ पर दो में गुणा करेंगे तो हमारा यहाँ पर गुणा हो जाएगा, दो का गुणा होगा। अब देखिए काउंटिंग करना तो हमने बताया था, तो एच यहाँ पर कितना हो गया दो दूना चार, एच हमारा कितना हो गया चार हो गया, और ओ हमारा यहाँ से कितना है दो हो गया, कितना हो गया दो। अब हम देखते हैं एच हमारा चार हो गया है, इधर एच हमारा दो है, इधर भी दो बढ़ा दो, अब हमारा ये दो दो ये भी चार हो गया। अब देखिए एच हमारा चार ओ हमारा दो, एच हमारा चार ओ हमारा दो, कंप्लीट रिएक्शन हमारा हो गया, रिएक्शन हमारा कंप्लीट हो गया। एनी प्रॉब्लम किसी बच्चे को नहीं प्रॉब्लम है। आगे अभी बहुत मज़ेदार क्लासेज आपको मिलने वाली हैं, बस आप स्टे रहिएगा। हो सकता है आपको इससे अच्छा क्लास कभी मिला ना हो, लेकिन हम यहाँ पर अपनी बड़ाई नहीं करेंगे, हम आपको चीज़ें समझाने वाले हैं, ठीक है। देखिए अब हम कुछ और चीज़ें लेते हैं और अच्छी तरीके से बताते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। यहाँ पर है M G plus H C L arrow M G C L two plus H two, ये हमारा रिएक्शन है, इसको हमें संतुलित करना है। इसको आप संतुलित करिए, आप एक बार नज़र डालिए, हमेशा हमें जो तत्व दो तत्व मिले रहते हैं उनमें हमें आगे वाले पे ध्यान देना, दो तत्व मिले हो तो हमें आगे वाले पे ध्यान देना, दो तत्व जहाँ पर भी हमारे जॉइंट यौगिक हो हमें केवल आगे वाले को देखना है, बस उसको संतुलित करेंगे, पीछे वाला अपने आप संतुलित हो जाएगा। याद रखना संतुलित करते समय हम वो फार्मूला नहीं बताएंगे कि आप इधर की ग्रुपिंग कर लो उधर की ग्रुपिंग कर लो, ये सब कुछ नहीं बताएंगे, ग्रुपिंग वगैरह कुछ नहीं यार, इसको तत्काल काम करना सीखिए, क्या मतलब उस तरीके करने का, उसका कोई फायदा भी तो नहीं होना होता है। अब देखिए एम जी हमारा इधर कितना है एक एम जी है, इसको हम लिख रहे हैं, वैसे आप लिखना मत, एम जी कितना एक है, इधर भी एम जी एक है, एच यहाँ पर देख रहे हैं एक एच है, और इधर हमारा एच कितना है दो। अब एच को हमें क्या करना है बराबर करना है, एच हमारा इधर दो है तो इधर दो करना होगा, मतलब इसमें हमें दो से गुणा करना पड़ेगा, तो हम इधर दो से गुणा कर देंगे तो हमारा एक दुक्के दो हो जाएगा, कितना हो गया दो, हमारा दो। अब याद रखना कभी भी, जैसे बोलते नहीं हमारे बगल अगर बिजली हमको पकड़ रही है, अगर हम टच किए हैं किसी को तो उसको भी पकड़ लेगी। सेम वही काम है कि एच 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 को दो दो की बिजली पकड़े हुई है तो सी एल को भी पकड़े, क्योंकि एच के बगल चिपका हुआ है सी एल, तो दो सी एल भी है हमारा। एच तो हमने संतुलित किया पर सी एल जो है गड़बड़ा गया, सी एल हमारा दो हो गया, तो सी एल इधर हमारा कितना है, दो है, इधर भी सी एल दो है, कंप्लीट ये भी हो गया। सारी चीज़ें अपने आप में कंप्लीट हो गई हैं, मतलब संतुलित समीकरण हो चुका है, संतुलित समीकरण हमारा हो चुका है। इस तरीके से अगर आप संतुलित करेंगे तो आपको कभी भी प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। हम दूसरा समीकरण लेते हैं और अच्छी तरीके से आपको संतुलित करके बताते हैं। एफ ई है प्लस एच टू ओ है और एरो का चिन्ह, उसके बाद थ्री है, ओ फोर है, उसके बाद एच टू है। अब इसको हमें संतुलित करना है। देखिए कैसे मज़ा आ जाएगा आपको संतुलित करने में और कभी कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। इसका दूसरा क्लास भी बना देंगे, अगर आप लोग रिक्वेस्ट करेंगे तो उसमें बहुत सारे संतुलित समीकरण जो कि आपको पेपर में डायरेक्ट वहां से पूछे जाने वाले हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं। यहाँ एफ ई कितना है, एक एफ ई इधर है और इधर हमारा तीन एफ ई है, याद रखना। अब यार बताइए तीन एफ ई है तो इस तीन एफ ई को बनाने के लिए एक तीन गुणा करेंगे तो ये तीन हो जाएगा। अब तीन के यहाँ पर गुणा हो गया, मन में समझना बस यार, यहाँ पर तीन था, यहाँ पर तीन गुणा कर दी, इसको आप लिखने की जरूरत नहीं है जो नीचे हम लिख रहे हैं, बस आपको मन में उसे लिख रहे हैं केवल। यहाँ पर देखते हैं एच कितना है, दो एच है, यहाँ पर भी दो एच है, मतलब एच तो हमारा कंप्लीट है। लेकिन हम अब हम बढ़ते हैं अगर ओ की तरफ, ओ हमारा कितना है, ओ हमारा एक है, ओ हमारा एक है और इधर हमारा चार है, इधर हमारा कितना है, चार है। अब बात यहीं पर फंसी, अब बात यहीं पर आपकी फंसने वाली है। तो यहाँ पर चार ओ है, यहाँ पर एक ओ है, तो हम इसमें क्या करेंगे, चार से गुणा करेंगे और चार से गुणा ओ के बीच में तो लगाएंगे नहीं, हमें एच के बीच में ही लगाना पड़ेगा, एच के आगे, क्योंकि जो भी यौगिक हो उसके हमें आगे गुणा करना है, आगे गुणा। अब यार ओ तो बराबर किए, लेकिन यहाँ पर हमारा एच जो है गड़बड़ा गया, चार दूना आठ हो गया, ये चार दूना आठ हो गया, एच कितना हो गया, आठ हो गया, एच इधर भी आठ होना चाहिए, तो दो है यहाँ पर, आठ बनाना है, तो गुणा कितने करेंगे, दो का पहाड़ा पढ़ो कि आठ हो जाए, तो दो चौके आठ, यहाँ चार का गुणा कर दो। शायद बस हमारा जो समीकरण था वो इजी तरीके से संतुलित हो जाएगा, कोई भी दिक्कत आपको होने वाली नहीं, ठीक है। इस तरीके से आपका संतुलित हो गया, चार दूना आठ उधर था तो चार दूना आठ इधर हो गया, ठीक है। बस आपको यहाँ पर यही प्रॉब्लम थी और शायद कोई नहीं, तो आप संतुलित करना सीख गए होंगे, शायद कोई दिक्कत नहीं होगी। हम चलते हैं एक स्लाइड और बनाते हैं और एक दो इसमें हम और समझा देते हैं, क्योंकि नेक्स्ट पार्ट में हम पूरा पूरा बताएंगे सारी चीज़ें, ठीक है। यहाँ पर हम देखते हैं, थोड़ा सा बड़ा हम देखते हैं ताकि आपको M N O two, M N O two, M N O two plus H C L plus H C L, arrow का symbol M N C L two, M N C L two plus H two O, H two O और plus आपका सी एल टू, ये है हमारा, ये है हमारा, ठीक है। अब इसमें हमें समीकरण संतुलित करना है। अब यार देखिए, पहले तत्व हमने बोला जितने भी यौगिक हो सभी के आगे वाले तत्व को देखना है, इसमें आगे का, इसमें भी आगे का, इसमें भी आगे का, इसमें भी आगे एक एक बराबर बस। लेकिन अगर हम यहाँ पर H की तरफ बढ़ते हैं तो H की तरफ अगर हम देखते हैं तो एक H इधर है और दो H इधर है, एक H इधर है, दो H इधर है। हम H को तो बराबर कर सकते हैं, मतलब यहाँ पर हम दो बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर हमारा एक H है, यहाँ पर दो H है, तो इसको हम बढ़ा सकते हैं, दो का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा, मतलब दो का गुणा करने पर तो हमारा हो गया, अभी और भी गुणा होगा। सी एल की तरफ बढ़ते हैं तो सी एल यहाँ पर कितना है, एक सी एल है, और यहाँ पर कितना सी एल है, देखिए दो सी एल यहाँ पर, दो सी एल यहाँ पर, दो दो कितना सी एल हो गया, चार सी एल हो गया। अब यार चार सी एल इधर भी करना पड़ेगा, तो यार यहाँ पर तो दो पहले से ही बढ़ाए, यहाँ पर क्या बढ़ाए हैं, दो बढ़ाए हैं, और दो चार यहाँ पर और गुणा करते तो चार दूना आठ हो जा रहा है, कितना हो जा रहा है आपका, यहाँ पर आठ हो जा रहा है, मतलब आठ से गुणा इसमें अभी और हो रहा है सी एल को बढ़ाने के लिए। अच्छा सी एल को यहाँ पर हम बढ़ाएंगे तो आठ यहाँ पर सी एल हमारा बढ़ जाएगा तो आठ एच भी बढ़ जाएगा। अब दिमाग लगे आठ एच बढ़ेगा तो यहाँ पर हमारा चार एच बढ़ाना पड़ेगा, कितना एच बढ़ाना पड़ेगा, ये हमारा चार से गुणा करना पड़ेगा, और जैसे ही चार से गुणा करेंगे ओ भी हमारा बढ़ जाएगा, ओ हमारा बढ़ जाएगा, तब हमारी बीमारी और बढ़ेगी, ओ हमारा बढ़ जाएगा क्योंकि आठ यहाँ पर, ओ हमारा बढ़ेगा, यहाँ पर पता चल रहा है कि ओ हमारा चार हो गया, तो यहाँ पर भी चार करने के लिए यहाँ पर दो एम एन बढ़ाएंगे, और दो एम एन जैसे ही बढ़ाएंगे यहाँ पर भी दो एम एन बढ़ेगा, और दो एम एन बढ़ने के बाद यहाँ पर दो दूना चार होगा, और दो दूना चार होने के बाद सी एल हमारा कितना होगा, आप काउंटिंग करिए, चार सी एल इधर और दो सी एल, छः सी एल हो गया। अब छः सी एल इधर करना है और इधर हमारा सी एल जो है मान के चलते हैं हमारा सी एल था पहले से आठ सी एल और इधर हमारा छः सी एल, अब हमारा कंप्लीट नहीं है, इसलिए हम दोनों को बराबर करेंगे तो हमारा यहाँ पर संतुलित जो है इसमें थोड़ा मिस्टेक आपके लिए होगा। तब हम इसके लिए सरल तरीका बताते हैं, आपको बहुत ही आसान तरीका बताते हैं ताकि आपको और जल्दी से हो जाए। हमें क्या करना है, देखिए हम पहले पूरा का पूरा हम एम एन को सारी चीज़ों को संतुलित कर लिए हैं, तब हमें क्या करना है, हम एम एन हमारा संतुलित है, सी एल को देख रहे हैं, इधर एक सी एल है, इधर दो सी एल है और ये चार सी एल है। हम अगर इधर हम दो सी एल कर भी लिए, दो सी एल कर लिए, दिमाग लगाइए, दो सी एल इधर कर लिए हैं क्योंकि दो सी एल इधर है, दो सी एल इधर ज़्यादा था, तो हम यहाँ पर दो सी एल हमारे चार सी एल कर लिए, कितना सी एल कर लिए, चार सी एल कर लिए। और जब हम चार सी एल कर लिए हैं तो चार एच भी है, तो चार एच भी इधर भी होना चाहिए, तो हमने इधर दो एच बढ़ा दिया। अब दो एच की जगह चार, ये हो गया कंप्लीट। अब यहाँ पर भी हमारा ओ बन रहा है दो, तो इधर हमारा दो बना है, तो इसको भी हम ख़त्म करते हैं। तो ये सारी चीज़ें इसको हम थोड़ा मिटा दें एक बार, नहीं तो उसे समझ में भी ये कम आएगा आपको, ठीक है, ये थोड़ा समझ में कम आएगा क्योंकि यहाँ पर इतना लिख दिया गया कि आपको समझ में आने वाला नहीं है।
बस हो गया ना। अब देखिए, अब इसको थोड़ा इजी तरीके से समझाते हैं। देखिए हमारा एम एन वगैरह तो सारी चीज़ें संतुलित हैं। हम क्या करेंगे, सीधी सीधी बात अगर करते हैं तो सी एल से हमारा सारा गड़बड़ हो रहा है। सी एल इधर हमारा है कितना चार और इधर हमारा कितना है एक, और हम चार को एक बनाना है, एक को चार बनाना है, तो यहाँ पर हम सीधा सीधा चार से गुणा करेंगे तो हमारा चार सी एल हो गया। और एच हमारा जो है यहाँ पर चार एच है, तो यहाँ पर हम दो एच है तो इसको हम दो बढ़ाए। इस तरीके से हमारा एच भी कंप्लीट हो गया और सी एल भी कंप्लीट हो गया, ठीक है। बट यहाँ पर हमारा ओ जो है घट बढ़ रहा, ओ दो यहाँ पर है और ओ दो यहाँ पर भी है। सी एल भी हमारा संतुलित हो चुका है। लगभग अगर हम देख रहे हैं तो सारी चीज़ें संतुलित हो रही हैं, तो हमें दिक्कत यहाँ पर कुछ होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, आप दिमाग में उठाइए। यहाँ पर बढ़ाने को देखिए एम एन कितना है, एक एम एन, एक एम एन, ओके ठीक है। एच कितना है यहाँ पर, एच हमारा कितना है चार एच, यहाँ पर कितना है, जब यहाँ पर हमने दो बढ़ा दिया तो ये भी हमारा चार एच हो गया। कितना एच हो गया यहाँ पर, चार एच हो गया, ओके। यहाँ पर हमने चार बढ़ाया था, कितना बढ़ाया था, चार एच और चार एच। सी एल की चर्चा अगर हम करते हैं तो सी एल यहाँ पर हमारा दो है और यहाँ पर भी दो है, दो दो मिला करके हमारा ये चार हो गया, दो दो मिलाकर हमारा ये कितना हो गया, चार हो गया, ठीक है। अब अब दिमाग लगाइए, एम एन भी एक, एम एन भी एक, ओके। ऑक्सीजन यहाँ पर दो है, ऑक्सीजन यहाँ से आपका दो है, कोई दिक्कत नहीं। एच हमारा चार है, एच हमारा यहाँ पर दो दूना चार है, कोई दिक्कत नहीं। सी एल हमारा यहाँ से मिला करके चार है, सी एल यहाँ पर दो है, यहाँ पर दो है, मतलब यार कंप्लीट है, क्या दिक्कत है, समीकरण संतुलित है। अब आपको बुक में कोई दूसरे तरीके से मिल रहा है, कोई ज़्यादा मिल रहा है तो उससे दिक्कत नहीं, क्योंकि उसमें कॉमन भी हो जाएगा ना, उसमें कट भी जाएगा, तो आपको दिक्कत नहीं होनी। ये हमारा संतुलित है, कोई दिक्कत नहीं यार, ठीक है। तो कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए, ठीक है। शायद आपको बातें समझ में आ गई हों। अब हमारा इस तरीके से संतुलित हमने कर लिया, तो हम आपको एक होमवर्क के रूप में देते हैं, आप संतुलित करके देखिएगा कि आप क्या संतुलित उसको कर पाते हैं या नहीं। होमवर्क के रूप में ले लीजिए, ले लीजिए भाई, ले लीजिए होमवर्क के रूप में। यहाँ पर है S O two plus H two S और एरो के बाद हमारा टू एच टू, रुकिए सॉरी, यहाँ पर हमारा है एरो के बाद एच टू ओ और प्लस एस। इसको आप होमवर्क के रूप में ले लीजिए और आप इसको कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा। जो भी बच्चा है और पहुंचा कमेंट बॉक्स में देता, मैं समझता हूँ मेरा कंटिन्यू व्यूअर है और अच्छी तरीके से मेरी वीडियो को देख रहा है। और आप अगर अच्छा लगा हो तो अपने कमजोर बच्चों में शेयर भी कर दीजिएगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसका हम पूरा कंप्लीटली संतुलित समीकरण कराएंगे, इतने समीकरण संतुलित कराएंगे शायद आपको एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाएंगे। यहाँ पर मैं बेसिक बताना चाहता था तो बेसिक हमने बता दिया और कंप्लीटली करा भी दिया। तो ये हमारा क्लास था, कैसी क्लास लगी जरूर रिस्पॉन्स देना, कमेंट करना और अच्छा लगे तो लाइक शेयर भी कर देना। आपका सपोर्ट रहा तो मेरे फेसबुक पेज को भी आप फॉलो करिए। फेसबुक पेज मेरा master ji mobile tech sorry techno plus study नाम से बना हुआ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, आप जरूर विजिट करना। ओके।